Sach di Swer channel से मैं हूं आपके साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों हमारे इस चैनल को देखने के लिए। आज हम बात करने वाले हैं उम्दा एक्टर के साथ ही किसान नेता भी थे दीप सिद्धू। एक अभिनेता के रूप में सबके बीच में अपनी पहचान बना चुके दीप सिद्धू चाहे अब हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन अपने काम से वे हमेशा फैंस के दिलों में रहेंगे। दीप सिद्धू ने कई पंजाबी फिल्मों में भी काम किया। उनकी पंजाबी फिल्म करियर की शुरुआत फिल्म रमता जोगी से हुई थी। इस फिल्म का निर्माण बॉलीवुड एक्टर और डायरेक्टर धर्मेंद्र ने किया था। सिद्धू फिल्मों में सक्रिय होने के साथ ही किसान आंदोलन का भी एक बड़ा हिस्सा रहे। यही नहीं, वे मॉडलिंग की दुनिया में भी काफ़ी नाम कमा चुके थे। यह तो हम जान चुके हैं कि दीप सिद्धू कौन थे। इसके साथ ही आज के इस आर्टिकल में हम दीप सिद्धू की BAIOGRAFY, दीप सिद्धू का करियर, दीप सिद्धू का परिवार, दीप सिद्धू और किसान आंदोलन, दीप सिद्धू की जीवनी के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। दीप सिद्धू का जीवन सफर विस्तार से जानने के लिए। दीप सिद्धू एक भारतीय अभिनेता थे। अभिनेता होने के साथ ही वे किसान आंदोलन का हिस्सा भी रहे। Punjab के एक सिख परिवार से बिलोंग करने वाले दीप सिद्धू किंगफिशर मॉडल हंट के विजेता भी रहे। मशहूर अभिनेता दीप सिद्धू का जन्म 2 अप्रैल सन उन्नीस सौ चौरासी को मुक्तसर में हुआ था। सिद्धू एक पंजाबी परिवार से बिलोंग रखते हैं। इनके पिता का नाम सुरजीत सिंह है। पेशे से वे वकील हैं। जब दीप सिद्धू चार साल के थे तभी उनकी माता का निधन हो गया था। दीप सिद्धू की स्कूल की पढ़ाई स्मार्ट स्कूल उदयकरण सोनीपत से हुई है, जबकि इसके आगे की पढ़ाई दीप सिद्धू ने सावित्रीबाई फूले पुणे विश्वविद्यालय से की थी। ग्रेजुएशन की पढ़ाई करने के बाद दीप सिद्धू लंदन चले गए। दीप सिद्धू शुरुआत में मॉडलिंग की दुनिया में करियर बनाना चाहते थे। इसके चलते ही दीप सिद्धू ने अपने कॉलेज के टाइम से ही मॉडलिंग करना शुरू कर दिया था। कॉलेज टाइम में मॉडलिंग करते हुए दीप सिद्धू ने कई अवार्ड भी अपने नाम किए। इन अवार्ड में Kingfisher, model hunt, Grasim mister India जैसे नाम शामिल हैं। दीप सिद्धू पंजाबी फिल्म रमता जोगी से अपने अभिनय की शुरुआत इन्होंने की थी। इस फिल्म को अभिनेता धर्मेंद्र और डायरेक्टर गुड्डू धनोआ ने बनाया था। यह फिल्म साल 2015 में रिलीज की गई। इस फिल्म में वे लीड रोल में नजर आए। इसके बाद भी दीप सिद्धू कई बड़ी फिल्मों का हिस्सा बने और अपना नाम बनाना शुरू किया। साल 2017 में रिलीज हुई पंजाबी फिल्म जोड़ा दस नंबरिया में वे लीड रोल में नजर आए और यह फिल्म हिट साबित हुई। फिल्म को पसंद भी किया गया और इस फिल्म के लिए दीप को पंजाबी फिल्म फेयर अवार्ड से भी सम्मानित किया गया। मशहूर हिंदी फिल्म अभिनेता दीप सिद्धू का 15 फरवरी 2022 को एक कार दुर्घटना में निधन हो गया।
दीप सिद्धू के निधन से उनके परिवार के साथ सभी फैंस भी बेहद दुखी हुए। एक्टर का नाम तब एक बार फिर से चर्चा में आया जब उन्होंने किसान आंदोलन में सवाल उठाए थे। अपने सवालों और अपने जज्बे के साथ दीप सिद्धू का नाम एक किसान लीडर के तौर पर फेमस होने लगा था। यहाँ तक कि दीप सिद्धू ने लाल किले पर गणतंत्र दिवस के दिन तिरंगे यानी राष्ट्रीय ध्वज की जगह पर केसरिया झंडा फहराया गया था, इसे लेकर भी काफ़ी विवाद देखने को मिले। यहाँ तक कि कई नेताओं ने भी दीप सिद्धू से इसके बाद रिश्ते तोड़ना शुरू कर दिए थे। एक अभिनेता के रूप में सबके बीच में अपनी पहचान बना चुके सिद्धू हमसे कब अलविदा कह देंगे ये किसी ने नहीं सोचा था। sach di swer चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए।